यूपी के बुलन शहर की बात करते हैं जहां अपने दोस्त उध्योगपती शमीम खान के घर आए फिल्म निर्माता निर्देशक अभिनेता सहीम खान और इस खास मूखे पर हमारे यूपी स्टेट हैड रिजवान अंसारी ने उनसे की खास बात चित तो चलिए सीधे आपको कैई सो एपिसोटों में कभी हीरो का रोल करते हैं कभी दरुगा का रोल करते हैं तो कभी बन जाते हैं खलनायक आई जानते हैं कि इनों ने अब तक किन किन प्रुग्राओं में काम किया है साथधान इंडिया क्राइम पेट्रॉल और कौन कौन से इनकी आने वाली फिल्म है साइम खान जी ये बताइए कि आप तक किन किन एपिसोडों में काम किया है क्राइम पर्टोल में अब तक कितने एपिसोड किये होंगे और क्या-क्या आपकी उसमों भूमिका रहती है क्राइम पर्टोल में मैंने मोर दिन थ्री एंडेट एपिसोड्स I have done as a lead जो कभी victim play किया कभी culprit play किया अपार्ट फॉम देट साओधा इंडिया एस वेल साओधा इंडिया में दो धाइसो तीन से पिसोड किये एक्ट्री देखा जात तो मुझे यादी नहीं कि मैंने कितने पिसोड किये हैं बट एक round figure अगर मैं करूं तो इतने ही होंगे एंड मात्र फिल्म आये थी रवीना तंडन की जिसमें मुझे एक पी आई का कैरेक्टर मिला जिससे रूल लोगों ने बहुत अप्रिशेट किया रिसेंटली मेरी फिल्म C.I.F. Canada Film Festival में मुझे Best Actor Award मिला फॉर इक्राम फिचे फिल्म है जिसको मैंने खुद ही डरेक्ट की है और Perfect and Winner में Last Short Film Festival में हमारी फिल्म कई खातून की खिदमत जिसे बहुत अप्रिशेट किया गया और रिसेंटली मैं दूसरी फिचे फिल्म के लिए प्लान कर रहा हूँ जिसकी वेज़े से मैं खोड़ जाया जाया शमीम भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त है तो मुझे एक गाउं का लोकेशन चाहिए था एक आउटर फिल्म के लिए तो हंटिंग के लिए निकला हूँ और बहुत प्यारा शहर है बहुत अच्छे लोग है आंके बहुत कॉपरेट कर रहे हैं और बहुत मोहबत मिल मुझे यहां पर अच्छा लग रहा है अब आपी कौन-कूर सी फिल्म आने वाली है भी आने वाली फिल्म है थर्ड नॉवंबर और पराकास्था पराकास्था को डरेक किया है जग मोहन कपूर ने जिनों नरगीना निगाहें बंजार अंसार इन सब फिल्मों को किया था व इकराम भी रेडियर रिलीज के लिए निशालला इकराम जल्दी ही रिलीज होगी और मेरे सारे आउडियंस को देखने मिलेगी मेरे क्राइम पिट्रोल के आउडियंस बहुत दिनों से वेट कर रहे हैं इस फिल्म के लिए तो उमीद करता हूँ अल्ला जल्दी कामयाब करे उसमें बना चुके हैं सावधन इंडिया में भी प्रोग्राम बना चुके हैं अब जोन जोन सी फिल्म में इनके आने वाली हैं उन्होंने नाम बताया कैमरामेन हरु सेफी के साथ सीमे निश रिजवान अंसारी बोलन शेहर